हाय, मेरा नाम है अनुराग मिश्रा, मैं एक एक्टर हूँ। अ, मैंने कुछ फिल्म्स की हैं जैसे उरी, सैटेलाइट शंकर और अभी लेटेस्ट एक वेब सीरीज़ आई है मुंबई, जिसे आप ऑल्ट बालाजी और जी फाइव पे देख सकते हैं। सो, मैं आज यहाँ पे आपसे बात करने के लिए हूँ और मैं आज आपसे बताना चाहता हूँ कि मेरी एक्टिंग की शुरुआत कैसे हुई, कब मैंने सोचा कि मुझे एक्टर बनना है। सो, स्कूल टाइम का है बात, जब मैं शायद सेवेंथ क्लास में था तो मैं अपने फादर के साथ प्लेस देखने जाता था थिएटर में। सो, क्योंकि वो भी एक थिएटर एक्टर और डायरेक्टर थे, तो मैं एक प्ले देखने गया हुआ था। उससे पहले भी कहीं जा चुका था, लेकिन उस पर्टिकुलर प्ले की बात बता रहा हूँ। मैं एक प्ले देखने गया हुआ था अपने पापा के साथ और उस प्ले में एक एक्टर थे जिनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी लगी मुझे, बहुत ज़्यादा पसंद आई। तो उससे पहले मैं कभी किसी एक्टर से जाके बैक स्टेज मिला नहीं था, लेकिन उस दिन मैंने बोला कि पापा ये कौन एक्टर हैं, ये तो बहुत अच्छे हैं, मुझे इनसे मिलना है। तो पापा ने कहा चलो ठीक है मिलवाते हैं। तो हम लोग बैक स्टेज गए, बैक स्टेज जा रहे थे, स्टेज पे चढ़ के बैक स्टेज की तरफ, विंग्स की तरफ जा रहे थे। तो मैंने सोचा एक बार पलट के देखता हूँ कि यहाँ से कैसा लगता है देखने में। तो मैं स्टेज पे था और मैंने, मैं घूमा ऑडियंस की तरफ, जहाँ सिटिंग अरेंजमेंट होता है उस तरफ मैंने फेस किया। और जैसे ही मैंने वो वास्ट ऑडिटोरियम देखा, इतनी सारी सीट्स लगी हुई, तो एकदम से गूज बम्स हो गए मुझे और कुछ अलग सा फील हुआ मुझे, डिफरेंट सा, बहुत अच्छा सा। और फिर उसके बाद हम लोग अंदर गए, विंग से होते हुए ग्रीन रूम्स में गए, वहाँ लोग एक्टर से मिल रहे थे, उनको अप्रिशिएट कर रहे थे और बहुत प्यार दे रहे थे। तो मैंने जब ये सब देखा तो मैंने कहा वाह यार, ये क्या चीज़ है, क्या काम है ये जिसमें इतना प्यार और इतनी इज्जत मिलती लोगों को। फिर मैं भी उनसे मिला उन एक्टर से और उनको कॉन्ग्रेचुलेट किया और कहा कि मुझे आपका काम बहुत अच्छा लगा। तो फिर वहाँ से जब निकला आ, मैं, तो पूरे टाइम मेरे दिमाग में यही चल रहा था कि यार ये काम बहुत कमाल का है, जहाँ पे लोग आपको इतना प्यार करते हैं, इतनी इज्जत करते हैं, और वो पूरा माहौल मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था। तो मैं वहाँ से निकला और मेरे दिमाग में चल रहा था कि यार क्या मैं ये कर सकता हूँ, क्या मैं ये कर सकता हूँ। तो फिर धीमे धीमे मेरे अंदर वो चीज़ चली गई थी कि हाँ ये काम शायद ऐसा है जो मैं सच में करना चाहूँगा। टेंथ क्लास के अराउंड हमारे स्कूल में करियर काउंसलर आए, तो मैं बहुत डरा हुआ बच्चा था स्कूल में। तो मैं बहुत डरते डरते अपने करियर काउंसलर से पूछा कि sir for acting training which is a better option, theatre और film इंस्टीट्यूट।
मैं कंफ्यूज था और मेरे काउंसलर ने भी कुछ कंफ्यूज्ड सा ही आंसर दिया मुझे कि देखो अगर अच्छा एक्टर बनना है तो थिएटर करो और स्टार बनना है तो film इंस्टीट्यूट जाओ। मैं और कंफ्यूज हो गया। मैंने कहा अरे अब क्या करूँ। तो मैंने डिसाइड किया कि यार अच्छा एक्टर भी बनना है, स्टार भी बनना है। तो मैंने सोचा कि मैं थिएटर भी करूँगा और film इंस्टीट्यूट भी जाऊँगा। सो टेंथ जैसे ही मैंने कंप्लीट किया, मैंने पापा से बोला कि पापा अब बस हो गया, अब मुझे ये नॉर्मल पढ़ाई नहीं करनी, मुझे एक्टिंग करनी है। पापा ने मुझे डांट दिया कि नहीं, ऐसे नहीं होता, आपको जो भी करना है पहले अपनी पढ़ाई तो पूरी करनी है, जिसमें मैं बिलीव करता हूँ। अब समझ में आया कि हाँ वो ज़रूरी है, पढ़ाई बहुत ज़रूरी है, अपनी पढ़ाई अपनी जगह है और एक्टिंग अपनी जगह, ठीक है। तो मैंने उनकी बात मानी और कहा कि ठीक है, उसके बाद तो करने देंगे ना आप। उन्होंने कहा हाँ ठीक है, पढ़ाई करो, बाकी जो तुम्हें करना है। ठीक है। ट्वेल्थ कंप्लीट हुआ और मैंने अपने पापा से कहा बस अब मुझे एक्टिंग करनी है। तो मैंने थिएटर करना शुरू किया और शुरुआत में मेरे पापा ने मेरा डेडिकेशन चेक किया कि कितना डेडिकेटेड है ये। उन्होंने फैसिलिटीज़ नहीं दी मुझे कुछ, just to check my dedication. तो मैं लगा रहा लगा रहा, एक वर्कशॉप की, एक से दूसरी, दूसरी से तीसरी, साइकिल उठा के धूप में निकल जाता था रिहर्सल जाने के लिए। पूरे दिन साइकिल से कभी इधर कभी उधर रिहर्सल पे जाता रहता था। तो फिर जब मेरे पापा ने मुझे देखा कि हाँ ये मेहनत कर रहा है, डेडिकेटेड है अपने काम के लिए, तो उन्होंने फिर कहा कि ठीक है, अब मेरी तरफ से फुल सपोर्ट है, तुम करो काम अपना जो तुम करना चाहते हो। तो मैंने लखनऊ में कुछ साल थिएटर किया, अलग अलग लोगों के साथ काम किया, अलग अलग डायरेक्टर्स के साथ, और बहुत कुछ सीखा मैंने वहाँ पे। और फिर भी मुझे ये था कि हाँ थिएटर तो कर रहा हूँ मैं, लेकिन मुझे film इंस्टीट्यूट जाना है। अच्छा, जब मैं लखनऊ में था ना, तब थिएटर भी कर रहा था और कुछ कुछ शूट्स भी करता रहता था, जो वहाँ प्रोजेक्ट शूट होते रहते थे। तो जो मेरा पहला शूट था, जब उसमें मैं गया ऑडिशन देने उसके लिए, तो पहली बार ऐसा था कि हाँ कैमरे पे ऑडिशन दे रहा था मैं। तो मैं बड़ा नर्वस था कि यार, सुना था खाली ऐसा कि यार थिएटर और कैमरा एक्टिंग में डिफरेंस होता है, थोड़ा सा कुछ परफॉर्मेंस अलग तरह से हो जाती है। अब मुझे एक्सपीरियंस था नहीं, तो मैं थोड़ा नर्वस था कि यार क्या करूँगा, कैसे करूँगा। लेकिन फिर भी बस अपने ऊपर भरोसा रख के कि यार ये काम मुझे आता है, मैंने कुछ काम किया है, ठीक है। और उसके बेसिस पे मैं गया, मैंने ऑडिशन दिया और वहाँ जितने लोग बैठे थे, डायरेक्टर और बाकी सब लोग, क्रू, उनको मेरा ऑडिशन बहुत पसंद आया और उन्होंने मुझे फाइनल कर लिया उस रोल के लिए। और मैं बड़ा खुश कि वाह यार, मैं तो इतने अच्छे रोल के फाइनल हो गया, ये वो। और अपने आप में मैं थोड़ा सा ओवर कॉन्फिडेंट हो गया कि यार मैं तो बहुत अच्छा एक्टर हूँ, मैंने पहली बार कैमरे के सामने ऑडिशन दिया और वो भी इतना अच्छा लग गया कि तुरंत मुझे साइन कर लिया गया मुझे। मैं थोड़ा हवा में उड़ने लगा। <clears throat> फिर दिन आया शूट का।
और शूट से एक दिन पहले डायरेक्टर ने मुझे सेम मोनोलॉग जो मैंने ऑडिशन में दिया था, उसने कहा कि चलो ठीक है एक बार रिहर्स करते हैं, इसको रिहर्स कर लेते हैं शूट से पहले। मैंने कहा ठीक है सर करते हैं। मैं अपने ओवर कॉन्फिडेंस में मैंने जब परफॉर्म करना शुरू किया तो वो बात नहीं आ रही थी जो उस दिन आ गई थी ऑडिशन में, क्योंकि ऑडिशन में तो मैं, मेरे अंदर एक पागल था, एक पागलपन था, एक भूख थी कि अपने आप को प्रूव करना है मुझे, ठीक है। अभी वो ओवर कॉन्फिडेंस में बदल चुकी थी। तो मैंने जो भी किया वो उतना इफेक्टिव मुझे भी नहीं लगा और डायरेक्टर को भी। तो डायरेक्टर परेशान हो गए कि ये क्या हो गया यार, उस दिन तो तुम बहुत अच्छे थे, आज मज़ा नहीं आया। और मुझे टेंशन कि अब क्या करूँगा यार, ये क्यों नहीं हो रहा है मुझसे इतना अच्छा। फिर डायरेक्टर ने कहा ठीक है घर जाओ और देखो कैसे कर सक, कैसे देखो कैसे कर सकते हो इसको, कैसे इम्प्रूव कर सकते हो। मैंने कहा ठीक है देखता हूँ। और <clears throat> मैं घर गया, मैंने अपने माइंड को एकदम रिफ़्रेश करने की कोशिश की, जैसे हम कंप्यूटर में रिफ़्रेश बटन दबाते हैं ना, वैसी कि सब डिलीट कर दो पहले का सारा वो जोश कि मैं बहुत अच्छा एक्टर हूँ, मैं कमाल कर देता हूँ, ये सब डिलीट करना है, रिफ़्रेश करना है, एकदम क्लीन क्लीन स्लेट की तरह। और मैं घर गया, अपने आप को रिलैक्स किया और पूरा रिफ़्रेश करने की कोशिश की। फिर दूसरे दिन जब आया हूँ तो शूट से जस्ट पहले डायरेक्टर ने जब मुझसे पूछा रेडी हो, मैंने कहा सर रेडी, रिहर्सल करूँ क्या? तो उसने मेरी तरफ देखा और कहा कि नहीं, आज कॉन्फिडेंस दिख रहा है तुम्हारी आंख में कि तुम कर लोगे। उन्होंने कहा चलो शूट करते हैं। <clears throat> बहुत नर्वस था, बहुत नर्वस था, क्योंकि पूरा मोनोलॉग था वो अच्छा खासा दो तीन मिनट का लंबा सा, जो कि कैमरे के सामने मुझे परफॉर्म करना था। अब शूट करना था, सिर्फ ऑडिशन नहीं। अलग अलग एंगल्स से कैमरे लगे थे, लाइट्स लगी थी हैवी, मैंने ऐसा पहले कभी नहीं देखा था। मैं नर्व, मेरे अंदर नर्वसनेस थी कि यार इतने बड़ी सेटअप में मैंने पहले कभी शूट किया नहीं, पहले कभी काम किया नहीं। और क्राउड्स भी था, क्राउड भी थे बहुत सारे, मेरे सपोर्टिंग एक्टर्स भी थे। तो हाँ, मैं अपने आप को फिर भी कर रहा था कि नहीं ठीक है कर लूँगा, ये सब बातें दिमाग में मत आने दो। मैंने परफॉर्म किया और अच्छा हुआ काम। आ, लेकिन उस दिन मुझे समझ में आ गया कि यार अभी मुझे और सीखने की ज़रूरत है, अभी मुझे cinema को समझने की और ज़रूरत है, film को समझने की और ज़रूरत है, ठीक है। सिर्फ एक्टिंग नहीं, अगर मैं film में काम करना चाहता हूँ मुझे film को समझना पड़ेगा, film के एक प्रोसेस को समझना पड़ेगा। तो उस दिन मैंने फाइनल कर लिया कि यार एफ टी आई तो जाना ही जाना है मुझे, वहाँ सीखना है cinema. तो उसके नेक्स्ट ईयर मैंने एफ टी आई के लिए अप्लाई किया और एंट्रेंस दिया, तैयारी की थी उसके लिए।
और एफटीआई में सिलेक्शन हो गया। जब एफटीआई भी पहुंचा तो भी अंदर कहीं ना कहीं ये था कि यार मैं काम जानता हूँ, मैं तो film भी शूट कर चुका हूँ, <laughs> ठीक है, film में काम कर चुका हूँ, ये सब था। आ, लेकिन जब वहाँ पहुँचा हूँ और वहाँ देखा है वर्ल्ड cinema, दुनिया भर की चीज़, अलग अलग अप्रोच एक्टिंग को लेकर, film को लेकर, तो मन में आया कि बेटा ज़ीरो पे आ जा, शुरू से शुरू कर, फिर से सीखना शुरू कर। और बस अपने आप को समझा दिया कि यार जो तू करके है उसको छोड़ दे, उसका हैंगओवर में मत रहो, उसके हैंगओवर में मत रहो। और हर इंसान को ज़ीरो से शुरू करना चाहिए सीखना। अगर पहले का हैंगओवर लिए रहेंगे हम कि हमने ये काम किया हुआ है, वो काम किया हुआ है, तो हम आगे सीख नहीं पाएंगे। उसी अप्रोच के साथ मैंने वहाँ सीखना शुरू किया और सच बताऊँ मैंने बहुत कुछ सीखा वहाँ पे, बहुत कुछ जानने को मिला और आज मैं आपके सामने हूँ और कुछ काम कर रहा हूँ, डिसेंट काम कर रहा हूँ। अभी भी कोशिश में लगा हूँ कि मैं अपने आप को और बेहतर कर सकूँ दिन पर दिन, और कोशिश जारी है, देखते हैं क्या होता है। Thank you.